देश में sushant singh rajput की खुदकुशी के दौरान drugs के सेवन पर छिड़ी बहस काफी बढ़ती जा रही है। एनसीबी अब सारा अली खान, श्रद्धा कपूर समेत कई और एक्टर को समन भेजकर पूछताछ के लिए तलब करने वाली है। मगर drugs से जुड़े इस हाई प्रोफाइल मामले से इतर दूसरी तस्वीर ये है कि देश में करोड़ों लोग गांजा, अफीम जैसी नशीली drugs का सेवन कर रहे हैं, लेकिन उस पर चुप्पी बनी हुई है। संसद में पेश नए आंकड़े बताते हैं कि देश में करोड़ों लोग नशे कर रहे हैं, जिनमें बड़े पैमाने पर 17 साल तक के नाबालिग भी शामिल हैं। सामाजिक न्याय मंत्रालय के 2018 के आंकड़ों के मुताबिक देश में 3 करोड़ 10 लाख लोग गांजे का सेवन करते हैं। इनमें 20 लाख ऐसे नाबालिग हैं जिनकी उम्र 10 से 17 साल के बीच है। इसी तरह 2.5 करोड़ लोग अफीम का सेवन करते हैं, जिनमें भी 40 लाख नाबालिग हैं। नींद की गोलियां खाने वालों की संख्या 1 करोड़ 30 लाख है और इनमें 20 लाख नाबालिग हैं। तकरीबन 90 लाख लोग whitener fluid का नशा करते हैं, जिनमें 30 लाख नाबालिग हैं। देश में करीब 12 लाख लोग सबसे महंगे नशों में शुमार कोकेन का सेवन करते हैं, इनमें भी 2 लाख बच्चे शामिल हैं। इनके अलावा करीब 24 लाख लोग एमडीएमए, एक्स्टसी और करीब 22 लाख लोग एलएसडी drugs का सेवन करते हैं। इनका सेवन करने वाले बच्चों की तादाद तकरीबन 6 लाख है। कुल मिलाकर कहें तो 8 करोड़ 38 लाख भारतीय drugs की लत में डूबे हुए हैं। प्रतिबंधित नशीली drugs के अलावा करोड़ों भारतीय शराब, सिगरेट और तंबाकू का नशा करते हैं। इससे पता चलता है कि देश की बड़ी आबादी नशे की चपेट में है, लेकिन उन्हें इससे बाहर निकालने पर कोई सुगबुगाहट नहीं दिखती। हालात कितने चिंताजनक हैं, ये नशीले drugs की बरामदगी से भी पता चलता है। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के 2018 के आंकड़े बताते हैं कि देश में साल 2018 में ग्यारह लाख बयासी हजार एक सौ इकहत्तर दशमलव एक किलो गांजा, तीन लाख चौरासी हजार पाँच सौ तैंतीस दशमलव छह किलो भांग, एक लाख बाईस हजार आठ सौ अट्ठारह किलो चरस और उन्नीस हजार छह सौ चालीस किलो हीरोइन की बरामदगी हुई। इन आंकड़ों से साफ है कि देश में drugs की खपत और मांग की कमी नहीं है और ऐसे में नशे की खपत पर बनी फिल्म उड़ता पंजाब की तर्ज पर देश को udta bharat कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा। राहुल गौतम की रिपोर्ट, gonews।